बचो आप सब बहुत अच्छे होंगे पढ़ाई भी कर रहे हैं घर में आप लोग बचो अभी तक जो मैंने आप लोगों को टॉपिक पढ़ाया था अभी तक हमने अपनी रीटर बूप के लेशन 7 कर लिये थे आज हम लेशन 8 शुरू करेंगे आपके रीटर बूप में इंगलिश में सिखा रहा है एंगलिश में वर्न टू टैन मैं आप लोगों को काउंटि बोर्ड़ बताऊंगी आप उनको देखेंगे लान करेंगे और लिखेंगे कॉपी में तो सबसे पहले हम लोग counting स्टार्ट कर रहे हैं बच्चों देखे मैंने आप लोगों के लिए one to ten counting board पे लिखा हुआ भी है स्टार्ट करते हैं चलिए सबसे पहले आप देखते हैं गिंती की शुरुबात एक से होती है तो एक जो उतार को इंगेश में हम कहते है one क्या कहते है one spelling होती है o n e one o n e one one यानि a t w o two two यानि दो फिर से repeat करते हूँ o n e one one यानि a t w o two two यानि दो t h r w e three t h r w e three three यानि तीन f o u r four f o u r four four यानि चार f i v e f i v e five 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 यानि पाँच फिर से स्टार्ट करते है o n e one one यानि a t w o two two यानि दो t h r w three यानि तीन f o u r four यानि चार f i v e five यानि पाँच आदेगे s i x six six यानि छे s i x six six यानि छे s e d e m seven seven यानि s e v e m seven seven यानि साथ e i g h t e i g h t e i g h t eight eight यानि आट five six seven eight n i n e n i n e n i n e nine nine यानि नो n i n e nine nine यानि नो t e n ten ten यानि दस t e n ten यानि दस तो बचो आज मैंने आपको पढ़ाया counting counting हमने बॉन टू टेन पड़ी इंग्लिश में यह सारी counting आप अपनी copy में सुन्दर सुन्दर राइटिंग में करो और साथी 1-10 पूरी कंटिंग को लर्न भी करना है आपको तो ये कॉपी में सुन्दर सुन्दर राइटिंग में काम करिए और इसको याद भी कीजिए Thank you, take care